Hello my dear friends, welcome to Fuzzy and Jazzy Kitty. Friends, आप देख सकते हैं आज के गेम की मैंने तैयारी की है। कितना ब्यूटीफुल लग रहा है ना ये ट्रे। इसके साथ हमें चाहिए एक डाइस, एक मैचस्टिक और फ्रेंड्स ये मैंने यहाँ थ्री कलर के bangle लिए हैं, पिंक, ग्रीन एंड येलो। इससे मैंने अपने दो दो के ऑर्डर में वन कलर वन कलर ऐसे कर कर के मैंने दो दो पीस करके लगा दिए। कितने नंबर्स ऑफ bangle कितने होने चाहिए इसका ऐसा कोई पर्टिकुलर नहीं है, आप अपने अकॉर्डिंग जितने भी लगा सकते हैं। Two four six eight ten twelve fourteen sixteen eighteen twenty twenty two twenty four. मैंने यहाँ ट्वेंटी फोर bangle लिए हैं। आप थोड़ा आगे पीछे भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जिससे मैंने राइस डाल के उसमें फिक्स कर दिया है। अब फ्रेंड्स करना ये है कि हर एक मेंबर वन बाय वन ये गेम खेलेंगे। उन्हें क्या करना है, वन मिनट का टाइम दिया जाएगा, ये डाइस उन्हें रोल करना है। साथ साथ में मैं खेलते भी जाती हूँ कि कैसे खेलना है और फिर कैसे उनका पॉइंट काउंट होगा वो भी बताऊँगी। तो सबसे पहले जैसे उन्होंने डाइस रोल किया, उनका आया सिक्स, तो ये लेना है उनको मैचस्टिक। इसके जगह आप टूथपिक भी यूज़ कर सकते हैं। One two three four five six. तो सिक्स पर जो bangle आया है उनको हाथ से नहीं उठाना है, ये सिक्स bangle उनको इससे उठाना है, मैच स्टिक से। अच्छा फ्रेंड्स, आप देख रहे हो इस मैच स्टिक में थोड़े से चावल भी आ गए हैं। मैं आपको दिखाती हूँ क्लोज़अप करके, ये देखिए। तो ये चावल जो है ये बाहर नहीं निकालने हैं। अगर ये चावल बाहर निकलेंगे तो उस मेंबर के माइनस मार्किंग होंगे। तो इसे हमें यहाँ पे थोड़ा सा हिलाना है। ये देखो, हिलाने से या सारे राइस इसी में झड़ गए। अब ये bangle मुझे बाहर निकालना है। अब फिर से ये चांस चलना है। इसमें आया वन, तो उसी के बाद आगे हम करेंगे वन। ये हमारे येलो पे आया है, ठीक है। इस येलो को हम निकालेंगे। इसमें अभी आप ध्यान से अगर देखोगे तो इसमें भी चावल आया है। अब इस चावल को हमें इसी में झाड़ना है, बाहर नहीं गिरना चाहिए, नहीं तो हमारी निगेटिव मार्किंग हो जाएगी। तो ये बाहर निकाला, फिर डाइस रोल करेंगे, फिर आया थ्री। अब उसी के आगे काउंट करेंगे वन टू थ्री, फिर इसे निकालेंगे, चावल नहीं है। Six, one two three four five and six, three, one two three two one two, फिर एक चांस और करती हूँ मैं, फोर। अब जैसे हमारा यहाँ टू bangle है लेकिन हमारा आया फोर, तो वापस हम यहाँ आ सकते हैं। अगर हमारा वन मिनट का टाइम बचा हुआ है तो हम यहाँ से काउंटिंग अपनी कंटिन्यू कर सकते हैं। जैसे one two three and four, कोई दिक्कत नहीं है, वो bangle गिर गया कोई बात नहीं है। ये वाला हम यहाँ से झाड़ेंगे और यहाँ पे रखेंगे, ये वाला वापस यहाँ पे फंसा देंगे। अब यहाँ पे अगर हमारा टाइम ओवर हो जाता है वन मिनट, ठीक है, तब यहाँ हम देखेंगे कि हमने कितने बैंगल्स निकाले हैं। अब हम कलर वाइज इसे एक तरफ कर देंगे, ग्रीन एंड येलो। ये हमारे three three six and seven bangle है। फ्रेंड्स, अब इसमें कलर के हिसाब से मैंने एक छोटा सा चिट बनाया है जिसमें मैंने कलर के पॉइंट्स ऐड मेंशन किए हैं। जैसे आप देख सकते हैं, पिंक के लिए मैंने फाइव दिया है, ग्रीन के लिए भी मैंने फाइव दिया है और येलो के लिए मैंने दिया है टेन। लेकिन ये जो प्लस फाइव मैंने दिया है, अगर ग्रीन कलर की चूड़ी निकलती है, कितने भी bangle होंगे ग्रीन कलर के, तो उसमें क्या है, फाइव पॉइंट उनका और ऐड हो जाएगा। तो जैसे मैं यहाँ अभी bangle के हिसाब से आपको बताती हूँ, तो यहाँ पे थ्री हमारा पिंक है, फिफ्टीन पॉइंट्स हुआ, ग्रीन एक है, फिफ्टीन और फाइव ट्वेंटी हुआ, और येलो थ्री है, तो twenty, thirty, forty and fifty points हुआ। लेकिन ग्रीन में प्लस फाइव है, ग्रीन का हमारा यहाँ एक bangle तो है कम से कम, इसीलिए हमारा फाइव पॉइंट यहाँ पे और ऐड हो जाएगा। तो हमने जोड़ा था फिफ्टी पॉइंट और फाइव, फिफ्टी फाइव पॉइंट हो गए। सपोज फ्रेंड अगर किसी मेंबर का सिर्फ ये दो कलर निकलता है तो उनके जो कैलकुलेशन होंगे इसके टेन के हिसाब से येलो के और पिंक के फाइव के हिसाब से वो तो ऐड होंगे ही, लेकिन ग्रीन के जो एक्स्ट्रा फाइव पॉइंट्स हैं वो उनको नहीं मिलेंगे क्योंकि उनका ग्रीन एक भी नहीं आया है। तो चाहे अगर ग्रीन हमारा फाइव पीस भी आएगा तो टोटल में हम फाइव का फाइव के हिसाब से ट्वेंटी फाइव पॉइंट होगा और सिर्फ फाइव पॉइंट ही ऐड करेंगे। हर एक bangle के साथ हमें फाइव नहीं ऐड करना है, टोटल में सिर्फ ग्रीन bangle के साथ टोटल में सिर्फ फाइव ऐड करना है। तो फ्रेंड्स आप ये गेम अपनी किटी में खिलाइए। I hope कि उन आपके किटी मेंबर्स को पसंद आएगा। Thank you for watching.